राथे राथे दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फेसे दोस्तों अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरू दबाएं दोस्तों सभी एकादशियों में मोहिनी एकादशी को बहुत ही पावन और फल्दाई तिधी माना गया है पौराणिक मानेताओं के अनुसाद जो भी व्यक्ति इस पावन दिन पूरे विधी बिधान से ब्रत रखते हैं तो उनके जीवन में सब कुछ कल्यान में हो जाता है मोहिनी एकादशी का ब्रत रखने वाले व्यक्ति मोहमाया के जनजाल से भी मुक्त हो जाते हैं और मृत्यू के पश्चात उन्हें मुक्ष की प्राप्ति होती है माना जाता है इस एकादशी का ब्रत करने वालों के कई जन्मों के पाप भी नश्ट हो जाते हैं भगवान विश्णों की किरपा से जीवन में कोई भी कष्ट नहीं आता जीवन सुख में बनता है भगवान विश्णों की किरपा से मन्चाहा बर्दान प्राप्त होता है पूर्जन एक साथ करते हैं भगवान लक्षमी नारायन उन पर अतिशेक्र ही प्रसंद हो जाते हैं और अपने भक्तों की सभी मनुकामनाओं को पूरा करने का परदान-परदान करते हैं दोस्तों आज की इस बीडियो में हम आपको एकाधिशे के इस सुपसायों पर करने वाला एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं इस उपाय को करने से भगवान लक्षमी नारायन के कृपा से दंजम्मंदी समस्याएं दूर हो जाते हैं माल लक्षमी की अस्यम कृपा प्राप्त होती है जिससे घर में धन की कोई कमि नहीं रहती घर में सुकसम्रधी बनी रहती है भगवान लक्षमी नारायन के कृपा से जीवन में चली आ रही परेशानिया खत्म होती है और कश्टों से जठकारा मलता है दोस्तों यह उपाई आपको एकादशी की रात्री को कैना है क्योंकि शास्तों में बताया गया है दिन की अपिक्षा एकादशी की रात्री में की गई पोचा कई गुना अधिक पुन्य फलताई होती है इसलिए यह उपाई आप एकादशी पर संध्या काल के समय से रात में किसी भी समय अपनी श्रधा नुसार कर सकते हैं उपाई कहने के लिए सबसे पहले इस्नान का सच्छबस्त धारण करें अगर आपने दिन में इस्नान किया है तो उपाई कहने से पहले आप अच्छी तरह से मुहात पैत हो ले और सच्छ बस्तर पहने हो सके तो लाल या पीले रंग के बस्तर पहन कर आप इस उपाई को करें ध्यान रखें काले या नीले रंग के कपड़े ना पहने अब दोस्तों आप एक साबुत फूल बाली लॉंग ले जी हाँ दोस्तों आपको इस बात का ध्यान रखना है कि लॉंग साबुत होनी चाहिए जिसमें फूल हो तूटी हुई लॉंग ना ले और इस लॉंग के साथ ही आप एक छूटी साबुत हरे रंग की इलाईची ले ले इलाईची में भी आपको इस बात का ध्यान रखना है कि इलाईची फटी हुई नहीं होनी चाहिए आपको साबुत लॉंग और इलाईची लेनी है अब आप इन्हें एक कटोरी में डख लें आप अपने मंदिर के सामने आसन बिछा कर बैठ जाएं अब आप भगवान शिरी गणिश को प्रणाम करें भगवान लक्ष्मी नारायन को प्रणाम करें आप भगवान ची के सामने एक खीका दिया जलाएं और एक सुगंधि धुब्वति जलाएं अगर आप संध्यकाल पूजन के समय इस उपाई को कर रहे हैं तो पूजन के लिए जो आपने दिया जलाया है उसी दिये को जला रहने दे उपाई करने के लिए आपको अलग सी दिया जलाने के जररत नहीं है दोस्तों अब आप भगवान शीहरी विष्टू मालक्ष्मी जी को हल्दी और कुमकुम से तिलग करें और भगवान जी को किसी फल मिष्ठान का भोग लगाए फल मिष्ठान ना हो तो शक्कर, मिश्री, बताश्य, आप किसी भी चीज़ का भोग लगा सकते हैं भोग लगाने के पश्चात दोस्तों ये जो लॉंग और इलाइची हैं इन पर भी आप हल्दी और कुमकुम से तिलग करें अब आप ये लॉंग और इलाइची तोनों उठाएं और भगवान जी के चर्णों से लगाएं इसके पश्चात इन्हें आप अपने दाहिने यानि की राइट हैंड में रखकर मुठे में दवा लें और फिर भगवान विश्णु जी के द्वादर्श मंत ओम नमो भगवती वासु देवाय का ग्यारे बार जाप करें मंत्र है ओम नमो भगवती वासु देवाय मंत्र का जाप करने के पश्चात दोस्तों अब आप मा लक्षमी के इस मंत्र का जाप करें मंत्र है ओम महालक्षमे नमा मंत्र है ओम महालक्षमे नमा दोस्तों आप चाहें तो उंगली पर गिल कर भी जाब कर सकते हैं लेकिन अगर आपके घर कमल गटे की माला हो तो आप इस मंतर का जाब कमल गटे की माला पर करें ऐसा कैना अति शुब रहता है ऐसा कैने से मालक्ष्मी अति शीक्र ही प्रसंद हो जाती है दोस्तों मंत्र का जाब करते समय आपको बीच में बोलना नहीं है यानि की लगातार 108 वार आपको मंत्र का जाब करना है तभी माला पोड होगी और यह भी ध्यान रखें मंत्र का जाब करते समय आपको यह लॉंग और इलाईची अपनी दाहिने हाथ याने की राइट हैंड की मुठी में दबा कर ही रखनी है जाब पूरा होने के पश्चाद अब आप यह लॉंग और इलाइची भगवान श्री हरी विष्णू मालक्ष्मी जी के चर्णों से लगाए और फिर भगवान विष्णू मालक्ष्मी जी के मंतर से अभी मंतर इन लॉंग और इलाइची को आप एक पीले रंग के कपड़े में रखें आपको एक छोटा सा पीले रंग के कपड़े का टुकड़ा लेना है उसमें आपको यह लॉंग और इलाइची रखकर इसे सुई धागी की मदश से कपड़े को सिल देना है आप एक छोटा ताबीश सा एक छोटा सा पाउच बना लीजिए और उसमें यह लॉंग और इलाइची रख लीजिए अगर ना सिल सकें तो आप कपड़े में गाट बान कर छोटी सी पोटली भी बना सकते हैं लॉंग और इलाइची सिलती से में भी आप पीली रंग की धागी का ही इस्तमाल करें दोस्तों इस तरह भगवान पिश्टू और मा लक्ष्मी ची के मंत्र से अभी मंत्रत इस लॉंग और इलाइची को आप भगवान लक्ष्मी नारायन के प्रशास सुरू अपने धन रखने के इस्तान पर रखें धन रखने के इस्थान पर आप अपने घर में किसी बॉक्स में रुपए रखते हैं उसमें या अपने तेजोरी में या अपने गहनों के साथ इसे रख सकते हैं आप चाहें तो इसे अपने बॉलिट में अपने पर्स में भी रख सकते हैं आपको बस इतना ध्यान रखना है कि आपका बॉलिट चमड़े का नहीं होना चाहिए जैक जीन आर्टी फीशल जो लैदर होता है उसका बॉलिट है तो उसमें आप रख लीजे लेकिन चमड़े के परस में आप लॉंग लाइची ना रखें दोस्तों लॉंग और लाइची का हमारे धम शास्तों में बिशिश महतु बताया गया है लॉंग को बहुत ही पवित्र माना जाता है साथी लाइची मालक्षमी औभगवान श्री गणेश को अत्यथिक प्रिया है इस तरहें लॉंग और इलाइची को अभिमंतित का धन रखने के इस्थान पर रखने से भगपान लक्ष्मी नारायन की कृपा से धन संबंदी समस्यां जल्द ही दूर हो जाती है घर में फिजूल खर्ची होनाबंद हो जाती है जिससे घर में पैसा टिकने लगता है और धन की समस्या नहीं होती धन आवक के नए मार्ग भी खुलते हैं धन में बढ़ोत्री होती है साथी घर में चली आ रही परिशानिया भी दूर होती हैं कश्टों से छुटकारा मिलता है और घर में भगवान लक्ष्मी नारायन की कृपा से सुक्सम्रथी बनी रहती है दोस्तों इस लौंग इलाची की पोटली को आपको अपने धन रखने के इस्थान पे ही रखा रहने देना है और अब जब एकादशी आए तब उस दिन आप इसे निकाले और फिर से पूजन में रख इसे अभिमंतृत करें और फिर से अपने धन रखने के इस्थान पर बॉस्ते हैं, दूस्ते ही सुपाई को करने के साथ ही कुछ बातों का विशिष ध्यान रखें, इकादशी के दिन आपने बृत रखा है या नहीं भी रखा, तब ही आज के दिन आपको जौ और चावल का सेवन नहीं करना चाहिए, सेवन के साथ ही किसी भी रूप में ज़ौ और चावल का इस्तमाल भी नहीं करना चाहें। पूजन में भी चावल का इस्तमाल ना करें। क्योंकि आज के दिन चावल को मासाहार की शेड़ी में रखा जाता है। और चावल का इस्तमाल करना बर्जित होता है। एकादशी के दिन भगवान विश्णू को भोग लगाते समय भोग में तुलसी का पत्ता अवश्य ही रखें क्योंकि तुलसी के पत्ते के बिना भगवान विश्णू भोग को स्विकार नहीं करते लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि एक आदशी के दिन तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए तुलसी या किसी भी पेड़ पौधे के पत्ते या फूल नहीं तोड़ने चाहिए तो आप पूजन के लिए एक दिन पहले ही तुलसी का पत्ता तोड़कर रख लें अगर ऐसा नहीं कर पाए हैं तो अपने आप से तूटा होगा जो तुलसी का पत्ता पड़ा हो आप उसको भी लेकर धोकर भगवान विश्णू जी को अरपित कर सकते हैं या फिर पहले भोग में जो आपने भगवान विश्णू जी को पत्ता चढ़ाया हो आप उसे बापस भोग में रख सकते हैं क्योंकि तुलसी का पत्ता कभी भी पार्सी नहीं माना जाता एक आदशी के दिन इन बातों का विशिश ठ्यान रखें उमीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंत आई होगी प्लीज लाइक करें हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिस्तेदारों में ज़्यादर से ज़्यादर शेयर करें जिस से भे भी इसका लाब उठा सकें हमारी और भी वीडियो के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तैंक्स फॉर वाचिंग राधी राधी